नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो अदानी के साथ जुड़ा हुआ जो पूरा का पूरा मुद्दा है वो अब संसद में भी पहुंच चुका है। कई सारे जो विपक्षी दल हैं वो यहाँ पे मांग कर रहे हैं कि अदानी वाले पूरे किस्से के अंदर छानबीन होनी चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए आरबीआई के द्वारा, सेबी के द्वारा, और बल्कि कई सारे जो विपक्षी दल हैं वो ये भी मांग कर रहे हैं कि अदानी और अदानी समूह के साथ जुड़े हुए जो भी यहाँ पे लोग हैं उनके पासपोर्ट्स को भी जब्त किया जाना चाहिए, because कहीं ऐसा ना हो कि जब उनके ऊपर ऐसी जांच शुरू हो तो वो भी कहीं india से डरकर भाग ना जाएं। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाली जो डेवलपमेंट्स हैं ऑलमोस्ट हम लोग दो दिन से सुनते आ रहे थे और आज मॉर्निंग में जो डेवलपमेंट सामने आई है, जो कि हमें राज्यसभा में भी जिसको लेकर काफी ज्यादा डिस्कशन डिबेट देखने को मिली है, वो ये है कि opposition has lashed out against Adani group's mountains of lies and fraud, और ये मांग करी जा रही है कि gautam adani के passport को सबसे पहले कॉन्फिस्केट किया जाना चाहिए। बात करेंगे यहाँ पे क्या-क्या डेवलपमेंट्स देखने को मिल रही हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। यदि आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो यहां पर दिया गया जो टेलीग्राम चैनल है इसके माध्यम से आप लोग ऐसा कर सकते हैं। ऑल राइट, सो कल रात को आपने I am sure ये सुना होगा कि Adani Group के द्वारा जो उनके अदानी एंटरप्राइजेस का एफपीओ था उसको बेसिकली वापस ले लिया गया था। आप यहां पे देखेंगे the board of Adani Enterprises decided not to go ahead with the fully subscribed follow on public offer. और ये जो डेवलपमेंट है ये कल यानी कि एक फरवरी को रात को ये डेवलपमेंट सामने आई थी। जैसे ही ये खबर सामने आती है इमीडिएटली एक विपक्षी दल को बिलोंग करने वाली, तृणमूल कांग्रेस को बिलोंग करने वाली जो एमपी है महुआ मोइत्रा, इन्होंने कहा too expensive to buy your own shares at rupees thirty two hundred when you can buy them from the market at rupees two thousand. तो इन्होंने यहां पर यह भी कहा कि जो है ये पूरा का पूरा जो मामला है ये सेबी india को एक तरीके से फूल कर रहा है and not don't disclose source of money. बहुत बड़े लेवल पे मार्केट मैनिपुलेशन हो रही है और इस चीज़ को, पूरी चीज़ को यहाँ पे साइडलाइन किया जा रहा है because ये जो डेवलपमेंट्स इस तरीके से हमें शोकेस करी जा रही हैं। उसके बाद बल्कि हमने ये भी देखा कि आम आदमी पार्टी को बिलोंग करने वाले जो एमपी हैं संजय सिंह, इन्होंने भी एक इंटरव्यू में कहा कि Adani Group के द्वारा जो भी यहाँ पे चीज़ें कही जा रही हैं और करी जा रही हैं, it is a mountain of lies and fraud, यानी कि झूठ और धोखाधड़ी का एक पहाड़ बन चुका है जो कि अब धीरे धीरे टूटना शुरू हो चुका है। Adani's mountain of lies and fraud is crumbling like of pack of cards. बहुत सारे इन्वेस्टर्स इस देश में ऐसे हैं जो कि चिंता में जा चुके हैं, स्पेशली वो लोग जिन्होंने एलआईसी और एसबीआई में अपना पैसा डाला था, because both of them have given loans worth crore of rupees. आपको बताना चाहूंगा कि वैसे तो एलआईसी की टोटल इन्वेस्टमेंट Adani Group में बहुत मेजर नहीं थी, टोटल इन्वेस्टमेंट ऑफ एलआईसी में अगर आप देखेंगे तो Adani Group कंपनीज में उन्होंने जो निवेश किया था वो केवल अप्रॉक्सीमेटली वन परसेंट के आसपास का था, जिसकी जो वैल्यू थी वो लगभग लगभग एट्टी थाउजेंड करोड़ की थी। लेकिन अगर आप देखें तो वो वाली एट्टी थाउजेंड करोड़ में भी ऑलमोस्ट सोलह हजार करोड़ का जो वेल्थ इरोजन है वो ऑलरेडी हमें देखने को मिल चुका है। उसके बाद बल्कि इन्होंने ये भी कहा कि मैंने पीएम मोदी को ऑलरेडी एक चिट्ठी लिख दी है मांग करते हुए कि सीबीआई और ईडी को अदानी के passport को जब्त कर लेना चाहिए, otherwise if he flees the country like other businessman what would the crore of people do. आप यहां पे बल्कि देख पाएंगे इनकी जो चिट्ठी है ये भी सामने आई है, जिसमें कि इन्होंने इस चिट्ठी को जो है लिखा है पीएम मोदी के लिए, लिखते हुए कहा है दैट अडानी एवं अडानी समूह के सभी लोगों के passport जब्त करने तथा अडानी समूह की सभी कंपनियों में हुई वित्तीय अनियमितता और शेयर धारकों के साथ धोखाधड़ी के जांच करने के संबंध में इन्होंने लिखा है कि जो ये रिपोर्ट सामने आई है उससे ऑलरेडी एलआईसी को सोलह हजार पांच सौ अस्सी करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है और जो आम निवेशक है उसके लिए काफी बड़ी बात बन जाती है। और यहीं पे इन्होंने कहा कि पीएम को सामने आना चाहिए, फाइनेंस मिनिस्टर को सामने आना चाहिए कि भाई आरबीआई, ईडी, सीबी, सीबीआई जो है वो क्या कर रही है, हमें इस बारे में मालूम होना चाहिए। उन्होंने बल्कि ये भी कहा कि एफपीओ केवल शुरुआत है, the mountain of lies will fall. और ये कहानी केवल हमें तृणमूल कांग्रेस या आम आदमी पार्टी की नहीं, बल्कि आप यहाँ पे देखेंगे तो अलग-अलग जो पार्टीज हैं उनके द्वारा राज्यसभा में सस्पेंशन ऑफ बिजनेस नोटिस को भी दिया गया है। बेसिकली मींस कि ये पार्टीज डिमांड कर रही हैं कि जो भी राज्यसभा का नॉर्मल एजेंडा चल रहा है उसको एक बार सस्पेंड किया जाए और सबसे पहले इस चीज के बारे में बातचीत होनी जरूरी है। आज मॉर्निंग से ही हम देख रहे हैं, ये देखिए दो फरवरी सुबह बारह बजे खबर आती है। देन बीआरएस जो भारत, भारत राष्ट्र समिति जो पॉलिटिकल पार्टी है उन्होंने भी suspension of business notice issue कर दिया in both houses of parliament to discuss the Hindenburg report against the Adani enterprise. ये वाली खबर भी सुबह ग्यारह बजे ही सामने आ चुकी थी। इवन सीपीआई के जो एमपी हैं बिनॉय विश्वास, इन्होंने भी सस्पेंशन ऑफ बिजनेस नोटिस को दिया on Adani stock crash issue. तो मुद्दा जो है वो parliament में ऑलरेडी एंटर कर चुका है। शिवसेना के एमपी संजय राउत ने कहा कि दोनों हाउसेज ऑफ parliament में opposition parties would bring up the Hindenburg report and the Adani stock crash. And obviously यहां पे सभी पार्टीज ने मिलकर के ये भी मांग करी है कि एक जेपीसी यानी कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को बनाया जाए, be established to investigate the alleged irregularities. और अगेन कांग्रेस भी यहाँ पे चुप नहीं रही है, तो कांग्रेस के भी जो वेटरन लीडर हैं मनीष तिवारी जी, इन्होंने कहा है we demand an investigation by the JPC on the issue, we will raise the demand inside the parliament, if the government does not accept our demand we will take appropriate steps, we will demand JPC should be constituted to go into the alleged aberrations. So overall आप देख सकते हैं कि अलग-अलग विपक्षी दल हैं जो कि अब, अब जा चुके हैं संसद में, जो कि इस मुद्दे को रेज कर रहे हैं। uh, सवाल यही है कि आपको क्या लगता है कि यहां पर क्या होना चाहिए। अगर आप uh, मेरी पर्सनल राय की बात करें तो मैं मानता हूं कि डेफिनेटली क्लैरिटी मिलनी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ये केवल Adani Group को ही नहीं बल्कि ओवरऑल india की इकोनॉमी को इम्पैक्ट करती है, because Adani group जो है आपको मालूम होगा gautam adani खुद india के और एशिया के बल्कि रिचेस्ट इंसान थे। और सेबी ने भी कल रात को कहा था, फरवरी 1 को कल रात को ये खबर सामने आई थी 9:40 पे आप देखेंगे SEBI examining Adani group shares rout, यानी कि जो उसमें गिरावट देखने को मिल रही है उसको सेबी एग्जामिन कर रही है। इवन आज भी अगर आप देखेंगे तो जो Adani Group के अधिकतर जो शेयर्स हैं उसमें हमें लोअर सर्किट्स यानी कि उसमें बहुत गिरावट देखने को मिली है, तो उसको भी सेबी ने कहा है कि एग्जामिन कर रहे हैं। और आरबीआई ने भी आज मॉर्निंग में ये कहा कि हमने भी बैंकों को ये आग्रह कर दिया है कि जो भी आपका एक्सपोजर है, जो भी आपने अलग अलग लोन्स दिए हुए हैं उसके बारे में आप लोग जो हैं हमें जानकारी जरूर दीजिए। और अगर आप देखें बाहर की कंपनीज, जैसे पहले कल रात को खबर सामने आई थी क्रेडिट स्विस की और अब सब खबर सामने आई है सिटी ग्रुप की, उन्होंने भी कहा कि हम लोग भी जो Adani Group की सिक्योरिटीज हैं उनको अब एक्सेप्ट नहीं करने वाले हैं। तो यस, एक प्रोब डेफिनेटली होनी चाहिए, तभी जाकर के थोड़ी और क्लैरिटी मिलेगी कि एग्जैक्टली आगे क्या होने वाला है। आ, बाकी आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले साथियों बताना चाहूंगा कि Testbook आपके लिए लाया है SuperCoaching, जिसमें कि आप अपने घर बैठ के यूपीएससी की तैयारी को शुरू कर सकते हैं। विशेष रूप से जो बच्चे कॉलेज के आखिरी ईयर में हैं, सोच रहे हैं तैयारी कहां से शुरू करें, सो आप अपने कॉलेज में रहते रहते इस कोर्स की तैयारी को शुरू कर सकते हैं। और इसमें आपको पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल होगा मात्र तीस हजार रुपये में अगर आप मेरा Coupon Code Anirudh use करते हैं। इसमें आपको अलग अलग courses along with test series और डाउट क्लियरिंग सेशंस भी अवेलेबल करवाए जाएंगे। Thank you so much for listening. Stay tuned.